श्रीमद रामाएड़म हनुमान, चलो कहा महाराज? मैं नहीं जा सकता मुझे अभी अभी वचन की महानता सिखाई प्रभूश्री राम ने मैं अपना वचन नहीं तोड़ सकता कौन सा वचन हनुमान? किस ने दिया तुम्हे? प्रभूश्री राम का सेवक रहने का वचन जो महाराज मैंने दिया स्वयम अपने आपको मैंने अपने प्रभू की परचाई बनकर रहने की सौगंद खाई थी यती महाराज, आज मैं इस अयोध्या से चला गया तो मुझे भारी पाप लगेगा वचन तोड़ने का पाप तुम्हारा स्थान किशकिंदा में है हनुमान? नहीं जामवन जी, मेरा स्थान किशकिंदा में तब तक था जब तक मेरे प्रभूश्री राम वहां पर थे लंका में तब तक था जब तक प्रभूश्री राम ने वहां पर प्रवास किया हनुमान, जब तक तुम चाओ, तब तक यहां रह सकते हो परन्तु देवी, वहां किश्किंदा? वहां नहीं महाराज, यहां पर मेरा रिदय मेरी माता सीता और मेरे प्रभू के चरणों में है आप सोचो, जिसके रिदय में प्रभू श्री राम और माता सीता हैं, भला उसका स्थान कहीं और कैसे हो सकता है? हनुमान, प्रभू श्री राम की भक्ति तो एक भाव है, वो कहीं से भी की जा सकती है भक्ति के लिए स्थान नहीं, भावना चाहिए महराज सुग्रीव, वो ही भावना ने मुझे यहां इस स्थान पर रोक रखा है मैं इससे अंतर नहीं कर सकता अंतर तो मन में मापा जाता है हनुमान यदि व्यक्ति के मन मिले हो तो वो कहीं भी रहे अंतर नहीं होता अगर व्यक्ति के मन में अंतर हो तो वो पास होते हुए भी तूर होता है श्री राम तो रोम रोम में है, इस भू के हर कणकण में है झाल झाल हनुमान ये कैसी उद्धन्डता है तो क्या इन मोतियों के रिदे में भी प्रभुश्री राम है इसमें तो नहीं है प्रभुश्री राम इसमें भी नहीं है प्रभुश्री राम प्रभुश्री राम तो किसी वस्तू में भी नहीं है प्रिया हनुमान रिदे में श्री राम की छबी होने का अर्थ ये नहीं है कि सत्य में उनकी छबी वहां दिखाई दे ये तो बस कहने भर की बात है नहीं नहीं लक्ष्मन भाईया, भक्ती में जो कहा जाता है, वो सत्य में भी होता है प्रभू श्री राम को हृदय में बसाना और बसना ही क्या यदि प्रभू की छबी इस रिदय में ना उतर जाए स्वैम और इस संसार को दिखाई ही ना दे अरे रहने दीजे हनुमान जी, मान गया आप नहीं जाना चाहते हैं यहां से पर ऐसे असत्त तो मत कहिए अच्छा बताइए, क्या आपके रिदय में श्री राम की छबी दिखाई देगी? देगी, और यदि ना दिखाई दे तो हनुमान के लिए इस जीवन का, इस रिदय का कोई अर्थ नहीं तो फिर सिद्ध करो मैं अभी इसी शन सिद्ध करूँगा कि प्रभूश्टी राम के प्रती मेरी निष्ठा सच्ची है कि मेरे इस रिदय में मेरे प्रभू की छवी बसती है सतित्व की दुहाई देने वाली आज मुझ चिपा कर क्यों जा रही है दशानन जैसा बली जिसे पाना चाहे उसे छोड़ कैसे सकता है फर इतने समय रावर के पास रहने के बाद अब मुख चुपा रही है स्री राम चंद्र कृपालू भजुमन हरण भव भैदारुणं नव कंज लोचन कंज मुख कर कंज पद कंजारू सियरा, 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 सियरा महराज नदी में जुआर आया हुआ था नोका नहीं मिला बयानत आधि और वर्षा हो रही थी इसी कारण मैं अन्दकार के पूर्व घर ना लोट सकी। सिरी से लिए मेरे पती ने मेरा पहिश्कार कर दिया। पूरी राते में बिना खाय पिये, तट पर बैठी रही। और मेरे पती का कहना है कि मैं नाव चला के स्वर्म क्यों नहीं चली आई। खाली मटके के सहारे नदी पार क्यों नहीं कली या मैं डूपकर मर क्यों नहीं गई। महाराज, मैं उनका संदे कैसे दूर करूँ, कैसे सिद्ध करूँ, कि इनकी अतरिक्त मेरे इस मन में किसी ओहर का स्तान है ही नहीं। एक नारी के लिए इस से बढ़ा लालचना खुछ नहीं है महाराज। मैं जानती हूँ। आत्म हत्या से बढ़ा और कोई बाप नहीं। मैं वही बाप यहां करने आई हो महाराज। जय हेना आपको करना है महाराज। या तो आपने आएकलीजी, या तो फिर मुझे आत्मा हात्रया करने की अनुमा देदीजी, महाला आत्मा अनुमा देदीजी. भैया, हमें इसी शण जाकर उस वस्तरक को दन्ड देना चाहिए. और यदि आवशकता पड़ी, तो पूरे समाज को तंडित करना चाहिए. भरत, अपने सत्य का कोई साक्षी है आपके पास? हाँ महाराज, है एक साक्षी. वो नाविक जो मेरे साथ रात को उस पार बैठा हुआ था. वो भी जलस्तर उतरने की प्रतिक्षा कर रहा था. और प्राता हकाल, जब सब लोग जा रहे थे, उन सब ने देखा था, कि हम दूर दूर बैठे थे. उस नाविक को दरवार में प्रस्तूत किया जाए. कवे के घोसले में अड़े किसके हैं? किसने बोला? बोलो! किसने बोला? तुम्हारे मंत्रियों और अर्धिकारियों में लोग और लालच पर दूँगा. प्रजा के मन में अविश्वास और सिंखर्ष का पीच बोदुगा. इस्त्री को सम्मान सहित राजय के आश्रे में रखा जाए. शीग्रही सभी पक्षों को सुनकर निर्णय लिया जाएगा. इस्त्री के पती का पक्ष जानना आवश्यक है. इसमें पिर्मान की क्या आवश्यकता? जब मेरी पक्षी मेरे साथ नहीं थी, तो किसी और के साथ ही होगी. कुलिंग घराने की इस्तरिया, इसमें बन बीहड में, अकेले नहीं गुमा करती. और वो भी इतनी रात्री में? राज कुमार, राज महर में घटनाएं चुपाना सरल हैं. क्योंकि भय के मारे वहाँ कोई कुछ नहीं बोल सकता. तरन्तु हम सब साधान लोग हैं. हमारे जीवन की घटनाएं नहीं चिपती. राजा से कोई प्रश्ट नहीं पूछ सकता. और हम पर उंगियां तुरंट उड़ जाती हैं. तुर्ष्ट! तुम्हारा दुस्तास कैसे हुआ? तुम कहना क्या चाते हो? देखा ना, राज कुमार? राज महल के बिशाय में तुरश्ण हो, तो ये पृतिकार मिलता है. आपके द्वारा. देखा ना, ये अन्याय है. उचित अनुचित का निर्ने राजा करते हैं. कोई और नहीं. छोड़िये, प्राण निकल जाएंगे. ये कैसा न्याय है? राज कुमार, राज कुमार छोड़ दीजे. मैं आप सबसे शमा मांता हूँ. मैं अवेश में आ गया था. पर आपका पक्ष राजाराम ही देखेंगे. आपका पक्ष सुनकर ही निन्ना ही किया जाएगा. बात इतनी बढ़ गई है, अब महराज ही ने आय करेंगे. सारी अयुध्या की मती कैसे प्रष्ठ हो सकती है? माना की वस्तरक के मन में, सहस्त्रमुक रावण ने विश्ख खोल दिया. किन्तु सारी प्रजा अपने सोचने समझने की शमता को भूल कर, अनुचित का अनुसरन कैसे कर सकती है? किसी ने कुछ कह दिया बस उसी सोच को थामे हुए हैं? अनियंतृत मन और मस्तिष्क, तोनों ही विनाश की ओर लेकर जाते हैं, और मनुष्यों की यही दुरबलता. सहस्त्रमुक रावण का बल किसी भी मत या विचार को सत्यमानने से पूर्व, अपने बढ़ों, याद बुरु जनों से उसके आचित्य का प्रमान अवश्य लेना चाहिए.